हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? अच्छे हैं? ओके, आज हम बात करेंगे क्लास थर्ड के evs के चैप्टर थर्ड की, water o water. इसमें आपको chapter explanation, question answer, exercise और सॉल्यूशन सारी चीज़ें मिलेंगी, तो ध्यान से देखिएगा। Water, I will wash my face with water. मैं अपने फेस को water से धोऊँगा। Said Munna to his नानी। मुन्ना ने अपनी नानी से कहा। We all quench our thirst with water. हम सब अपनी प्यास को पानी से ही बुझाते हैं। We are all alive because of water. हम सभी जिंदा हैं water की वजह से। Water has been with us for ages. Water हमारे साथ बहुत ज़्यादा दिनों से है, हमेशा से है। Its story can fill so many pages. इसकी कहानी तो बहुत सारी पेजेस को भर सकती है। समवेयर it is dew, कहीं पे ये ड्यू है, कहीं पे ये ओस की तरह है। समवेयर it is snow, कहीं पे ये बर्फ़ की तरह है। Steam is also water as you know. भाप भी water ही है अगर आपको पता हो। Water has forms so many. Water के इतने फॉर्म्स हैं, that is what says my नानी। मेरी नानी कहती हैं कि water के बहुत सारे फॉर्म्स हैं। The river flow, the waterfall sing. जब नदी बहती है और जब झरना गिरता है, झरना बहता है, तो उसमें से गाने की आवाज़ आती है। And water swells in lakes and springs. और water जो होता है लेक्स में और स्प्रिंग्स में जाके फैल जाता है। Life on earth it has brought. उस पानी की वजह से ही अर्थ पे लाइफ आई है। Watered fields and life they got. पानी की वजह से ही हमें भरे हुए मैदान और लाइफ मिलती है। But when the water breaks in floods, लेकिन जब पानी पानी की जगह बाढ़ में बदल जाता है, great misfortune it always works. बहुत ही ज़्यादा बदकिस्मती होती है, बहुत ही ज़्यादा किस्मत बुरी हो जाती है जब ऐसा होता है, सब कुछ ख़राब हो जाता है। इस, this is, this poem is written by Shri Prasad, translated from the Hindi. Okay, आइए अब इसके कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। Do you know any poem और song on water, recite in the class. क्या आप पानी के ऊपर कोई गाना या कोई पोएम जानते हैं? उसको अपनी क्लास में सुनाइए। Which are the places mentioned in the poem where we find water? Poem में क्या क्या मेंशन है जहाँ जहाँ हमें water मिलता है? तो देखिए पोएम में मेंशन है, पहला तो हो जाएगा, बहुत सारी जगह मेंशन है। तो पहला तो हो जाएगा रिवर, देखिए रिवर है, इसके बाद हो जाएगा वाटरफॉल, फिर हो जाएंगे लेक्स, फिर हो जाएगा स्प्रिंग्स। इतनी सारी जगह पे हमें WATER मिलता है, हम WATER को पा सकते हैं। Tick the activities for which water is needed. अब हमें बताना है किसके लिए हमें पानी की ज़रूरत होती है। खेलने के लिए नहीं होती है, सिंग करने के लिए, गाना गाने के लिए नहीं होती है, और row a boat, row a boat के लिए होती है पानी की ज़रूरत। टू मेक टी ज़रूरत होती है, टू नीड डो ज़रूरत होती है, टू पेंट पिक्चर्स, पिक्चर्स को पेंट करने के लिए होती है, टू ग्रो प्लांट्स भी होती है, प्ले के, खेलने के लिए, सिंग करने के लिए, राइट करने के लिए और फ़ैन चलाने के लिए हमें पानी की ज़रूरत नहीं होती है। इसके बाद आइए देखते हैं, name any four activities which you can do without water. अब हमें कोई ऐसी चार चीज़ें बतानी है जो हम बिना, जो हम, अ, पानी के बिना, पानी के साथ करते हैं। तो ये तो हो जाएगा, अ, हम लोग लिख सकते हैं जो हम पानी के बिना कर सकते हैं, वो हो जाएगा स्पीकिंग, वॉकिंग, रीडिंग, प्लेइंग, कुछ भी ये सब इस टाइप की चीज़ें हो सकती हैं। और फिर things you can not do without water. अब उन चीज़ों का नाम जो हम पानी के बिना नहीं कर सकते वो हैं eating food, washing utensils, bathing, washing clothes, ये सारी चीज़ें हम बिना पानी के नहीं कर सकते। अब आइए देखते हैं WATER मोर और लेस, पानी कम, अ, पानी ज़्यादा या कम। Arrange the following on the basis of the amount of water that is needed for each of the activities. अब यहाँ पे कुछ एक्टिविटीज़ दी हुई हैं, ये देखिए ये कुछ एक्टिविटीज़ दी हुई हैं। इन एक्टिविटीज़ को हमें, अ, ज़्यादा से कम, किस में सबसे ज़्यादा पानी चाहिए और फिर उससे कम किस में चाहिए, फिर उससे कम किस में चाहिए, ऐसे करके हमें लिखना है। तो हम कैसे करेंगे, अ, सबसे ज़्यादा पानी किस में चाहिए होता है, अ, देखिए टू WATER द फील्ड्स, तो WATER द फील्ड्स तो यहाँ हो जाएगा वन हो जाएगा। फिर सेकंड में हो जाएगा घर साफ करने के लिए, तो फिर थर्ड में हो जाएगा नहाने के लिए, था नहाने के लिए चाहिए होता है। और फिर फोर्थ हो जाएगा टू नीड द डो, फिर फाइव हो जाएगा टू ड्रिंक। ओके, ये हो गया। अब आइए नेक्स्ट देखते हैं, water from where. In the poem you read about rivers. इस पोएम में आप रिवर्स के बारे में, नदियों के बारे में पढ़ते हैं, वाटरफॉल्स के बारे में पढ़ते हैं, लेक्स के बारे में पढ़ते हैं, स्प्रिंग्स के बारे में पढ़ते हैं।
We get water from all these places. हमें पानी इन सारी जगहों से मिलता है। From where do you get water? आपको पानी कहाँ से मिलता है? Put a circle around those places that are either in your house और अराउंड it. यहाँ पे जो बॉक्स में जो भी सब नाम लिखे हैं, आपको इसमें सर्कल करके बताना है कि कौन से स-, कौन सी चीज़ें आपके घर के आसपास या आपके घर में हैं, और जो भी चीज़ें हैं उसमें आपको सर्कल कर देना है। जैसे मैं अपना आंसर लिखूंगी, मेरे घर के पास वेल है, मेरे घर के पास लेक है, मेरे घर के पास रिवर भी है, मेरे घर में टैंक है, मेरे घर में टैप है, और, अ, फिर, अ, मेरे घर में हैंडपम्प है। इतनी सारी चीज़ें मेरे घर पे और मेरे घर के आसपास हैं। आप अपना आंसर्स लिख सकते हैं जो, अ, आपके घर के आसपास या आपके घर में जो आप वो आप सर्कल कर सकते हैं। Now have you seen hot water coming out of the ground? क्या आपने कभी देखा है गर्म पानी को ग्राउंड से, धरती से बाहर आते हुए? अगर देखा है तो कहाँ? तो मैं बताऊँ, हाँ मैंने देखा है। तो इसका आंसर हो जाएगा यस। इसका आंसर हो जाएगा यस। और कहाँ देखा है ये भी बता दूँ, मैंने ये देखा है इन सूरज कुंड, इन सूरज कुंड। नाउ, uh, सूरज कुंड हरियाणा में है। Now do you know the name of any river? Write their names. क्या आप किसी रिवर का नाम जानते हैं? उनका नाम आप लिख दीजिए। अब आप इसका नाम आप नहीं, इस, इसके नीचे एक और क्वेश्चन है, sorry. Does any river flow through your village और सिटी? क्या कोई, अ, नदी आपके घर, आपके, अ, शहर या आपके गांव से बहती है? अगर बहती है तो उसका नाम लिख दीजिए। तो मेरे घर से तो बहती है गोमती, तो मैं लिख दूंगी गोमती। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखते हैं। Do you know the names of any rivers? क्या आप किसी नदी का नाम जानते हैं? Write their name. आप किसी भी नदी का नाम लिख सकते हैं, जैसे यमुना लिख सकते हैं, गंगा लिख सकते हैं, कि जो भी नदियों के नाम आपको पता हो आप उसको लिख सकते हैं। और सतलज लिख सकते हैं, कोई भी नदी का नाम जो आपके घर के, घर के आसपास हो चाहे ना हो, कोई भी नदी का नाम, बस आप नाम जानते हो उसका नाम आप लिख दीजिए। आइए देखते हैं फिर। At home where do you get drinking water from? घर में आप पीने का पानी कहाँ से पाते हैं? तो मैं तो अपने घर में पाइपलाइन से आता है मेरे पानी। आपके घर में पीने का पानी जहाँ से आता हो उसका आंसर आप लिख दीजिए। Do you have to go far to get water? क्या आपको पानी लेने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है? How much time does it take to bring the water? अगर आपको पानी लेने के लिए बहुत दूर जाना पड़ता है तो पानी, अ, लेने में, अ, जाके लेने में आपको कितना टाइम लग जाता है वो आपको यहाँ पे लिखना है। Now, uh, do Do your neighbours bring water from the same place? क्या आपके पड़ोसी भी वहीं से पानी लाते हैं? अगर हाँ यस तो यस, अगर नो तो no. Now why do we need to store water? हमें पानी इकट्ठा करने की ज़रूरत क्यों होती है? आ, हमें पानी इकट्ठा करने की ज़रूरत इसलिए होती है कि अगर ज़रूरत पड़ने पे हमारे हम बाहर पानी लेने ना जा पाएँ, या फिर शहरों में होता है कि लाइट चली जाती है तो समरसेबल नहीं चल पाता, जेट पंप्स नहीं चल पाते, तो पानी स्टोर रहेगा तो हमारा जो काम है वो चलता रहेगा। That's why we need to store water. उसके बाद who fetches and stores water in your house? आपके घर में कौन पानी लाता है और स्टोर करता है, उसका नाम लिखिए। Are there certain people who are not allowed to take water from there? क्या किन्हीं लोगों, कुछ लोगों को, कोई ऐसे लोग हैं जिनको वहाँ से पानी लेना अलाउ नहीं है? यस तो यस, नो तो no. Now colour the pictures of those containers which you use for storing water. अब आप इसमें उन कंटेनर्स को कलर कर दीजिए जिसमें आप पानी को इकट्ठा करने के लिए रखते होंगे। तो मैं तो इसमें रखती हूँ, इसमें रखती हूँ और फिर इसमें रख, इसमें नहीं रखती हूँ, सॉरी, मैं इसमें रख, आ, मैं इस, इसमें रखती हूँ, इसमें रखती हूँ और हाँ इसमें भी रखती हूँ। जग में कोई पानी स्टोर नहीं करता, बड़े-बड़े बर्तनों में करता है, तो इन चीज़ों पे मैं स्टोर करती हूँ। आप भी अपना आंसर्स पे आंसर को अपने कलर कर सकते हैं। In draw pictures of any other containers which are used for storing water in your house, write their names as well. अब आप अपने कॉपी में कुछ ऐसे पिक्चर्स ड्रॉ कर लीजिए जिनका यूज़ आपके घर में पानी स्टोर करने के लिए होता है और उसका नाम भी लिख दीजिए। Now take a look at the pictures. If you fill them with water, अब आप उन पिक्चर्स को देखिए और सोचिए कि अगर हम इनको पानी से भर दें, which will contain the least water, कौन सा बर्तन जो है सबसे कम पानी लेगा अपने अंदर, which will contain the most water, और कौन सा बर्तन सबसे ज़्यादा पानी लेगा अपने अंदर। How could you tell, आप कैसे बताएंगे। Now Chutki is confused. Hiren and Chutki were feeling very thirsty. Hiren और चुटकी बहुत ही ज़्यादा प्यास, बहुत ही उनको प्यास लगी हुई थी, बहुत ही ज़्यादा थर्स्टी फील कर रहे थे। Their uncle gave both of them mango panna in steel tumblers. उनके अंकल ने उनको मैंगो पन्ना, आम का पन्ना दिया स्टील के बर्तन में। पर Chutki wanted the drink only in a glass tumbler, लेकिन चुटकी सिर्फ एक ग्लास टम्बलर में पीना चाहती थी। Her uncle poured the panna into a glass tumbler. Uncle ने उसके पन्ना को ग्लास टम्बलर में डाल दिया। But Chutki was not happy, लेकिन चुटकी खुश नहीं थी। She complained, उसने कंप्लेन किया, uncle you have given me less panna, uncle आपने मुझे कम पन्ना दिया है। What do you feel, did Chutki's glass tumbler have less panna? आपको क्या लगता है चुटकी की ग्लास में कम पन्ना है? ये देखिए, ये यहाँ पे ये है ना, इसमें ही आपको देख के बताना है कि कम है या ज़्यादा? तो कम नहीं है, बराबर है। It's just कि जो ग्लास टम्बलर है वो ज़्यादा ज़्यादा वाइड है और जो स्टील टम्बलर है वो वाइड नहीं है, वो नैरो है, तो इसलिए इसको कम लग रहा था। Now given in the grid are some places where water is found. Grid में दिया गया है कुछ ऐसी जगहों का नाम जहाँ पे हम पानी देख सकते हैं। Find seven of them and put a circle around each. अभी हमें इसमें से सेवन नाम निकालने हैं जहाँ पे हम पानी पा सकते हैं। एक तो हुआ है वाटरफॉल, फिर देखिए नेक्स्ट हो जाएगा, हम लोग सर्च करने की कोशिश करते हैं, ये एक हो जाएगा लेक, फिर हो जाएगा सी, फिर हो जाएगा वेल, फिर हो जाएगा पॉन्ड, फिर हो जाएगा टैप। अब देखिए कितना हुआ, one two three four five six. अभी एक और है, वन is there, तो ये हो गया, एक हो गया ये रेन, तो हो गया सेवन। तो हम सेवन चीज़, इन सेवन जगहों से हमें पानी मिलता है। Now in every row put a circle around one that is different from the others. हर रो में एक ऑड वन आउट है, तो हमें वहाँ पे सर्कल करना है। तो देखते हैं, also tell how it is different, और हमें ये भी बताना है कि वो क्यों अलग है। तो फर्स्ट में है river, mountain, lake, pond, spring. तो देखिए रिवर से हमें पानी मिलता है, लेक से मिलता है, पॉन्ड से मिलता है, स्प्रिंग से मिलता है, लेकिन हमें माउंटेन से, माउंटेन से हमें पानी नहीं मिलता है, तो माउंटेन। फिर bathing, washing clothes, swimming, combing hair, kneading dough. देखिए इन सारी चीज़ों में सिर्फ कॉम्बिंग हेयर, बाल झाड़ने के लिए हमें पानी की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसको सर्कल कर देंगे। फिर fish, duck, monkey, crocodile, tortoise. इसमें देखेंगे इसमें फिश, डक, क्रोकोडाइल, टॉर्टोइज ये सारी पानी में रहने वाली हैं, लेकिन मंकी जो है वो पेड़ पे रहता है। फिर car, boat, bus, train, cycle. Bus, train, cycle, car ये लैंड पे चलती है, लेकिन बोट पानी में चलती है। तो ये हो गया इसका आंसर। अभी देखिए fun with colours. Take a paper and fold it in the middle. एक पेपर लीजिए, उसको बीच से मोड़ दीजिए, जैसे ये पेपर मुड़ा हुआ है ना, ऐसे। Now unfold it and put some drops of different colours on it. अब उसको अनफोल्ड करिए और उस कुछ कलर्स जो है वहाँ पे डाल दीजिए। Fold the paper again and press it. उसके बाद फिर से पेपर को फोल्ड कर दीजिए, उसे कस के दबा दीजिए। Now unfold the paper. अब फिर से पेपर को अनफोल्ड करिए। Look what you have made. अब आप देखिए कि आपने क्या बनाया है। ठीक है, ओके, ये हो गया कंप्लीट हमारा चैप्टर water o water. आपको आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much.